Hello students, welcome to ED Academy. So आज हम इस वीडियो में 2023 में आए हुए COORDINATION COMPOUNDS के सारे प्रीवियस ईयर को एक साथ डिस्कस करेंगे। देखो, ये चैप्टर जो है वो इतना इम्पोर्टेंट है कि मैं आपको बताती हूँ, मतलब 2023 जनवरी में जितनी भी शिफ्ट में पेपर हुए हैं, हर दिन दो शिफ्ट में पेपर होते हैं, हर पेपर में दो क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं। तो आप समझ सकते हो कि ये टॉपिक कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। मतलब दो क्वेश्चन यानी आठ नंबर। और COORDINATION कंपाउंड की एक खास बात तो यही होती है कि यहाँ से अगर सवाल आता है तो वो बन ही जाता है, फिक्स बन जाता है। मतलब इसमें गलती होने के भी चांसेस नहीं होते हैं, अप्रोच नहीं होगा ऐसा भी कोई चांस नहीं होता है। तो इसीलिए ये चैप्टर जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है जेई वालों के लिए तो खास करके, क्योंकि दो क्वेश्चन आ रहे हैं, हर शिफ्ट में आ रहे हैं, पक्का ही आएँगे और आएँगे तो पक्का ही बन जाएँगे। तो आठ नंबर तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि आ जाएँगे, ठीक है। तो देखो, COORDINATION कंपाउंड में 2023 में जो क्वेश्चंस आए हैं उनका हम एक बार सॉल्यूशन देखते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं। अगर आपको कोई डाउट है किसी क्वेश्चन में तो आप यहाँ से उसको चेक कर सकते हो। जैसे देखो, a solution of FeCl3 when treated with K4 FeCN6 gives a Prussian blue precipitate due to formation of। देखो क्या होता है, प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स पहले ही बताया जाता है, बहुत बार ये याद करवाया जाता है। ये देखो डायरेक्ट ये कॉपी से क्वेश्चन है, Prussian blue complex Fe4 FeCN6 का थ्राइस, ये कॉम्प्लेक्स होता है प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इसको हम Fe2+ के डिटेक्शन के लिए भी यूज करते हैं, ये Fe2+ के डिटेक्शन के लिए यूज होता है। ये अगर आप प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक chemistry पढ़ते हो वहाँ CN के डिटेक्शन यानी सॉरी CN यानी नाइट्रोजन के डिटेक्शन के लिए भी यूज होता है, ये नाइट्रोजन डिटेक्शन के लिए भी यूज होता है, साथ साथ में ये Fe2+ के डिटेक्शन के लिए भी यूज होता है। पहले दो खास बात हो गई प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स के बारे में। तीसरी खास बात यह है कि देखो यहाँ पे जो बाहर वाला Fe है, जो Fe बाहर वाला है वो किसमें है, प्लस थ्री में, और जो कॉम्प्लेक्स के अंदर Fe है FeCN6 होल थ्राइस, ये कॉम्प्लेक्स के अंदर इसके ऊपर क्या आ जाएगा हमारे पास, फोर नेगेटिव। तो यहाँ वाला जो Fe है वो किसमें है, प्लस टू में प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखो ये तो होता है प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स। एक और कॉम्प्लेक्स होता है, उसमें क्या होता है, यही सेम होता है, बस देखो यहाँ पे क्या होगा, Fe2, sorry Fe3, FeCN का होल सिक्स यहाँ पे आ जाता है इसका ट्वाइस। जैसे यहाँ फोर और यहाँ थ्री होता है तो यहाँ थ्री और यहाँ टू आ जाता है। इस कॉम्प्लेक्स को हम बोलते हैं टर्नबुल्स Turnbull's blue complex. तो आपसे इस बार प्रूशियन ब्लू पूछा है, हो सकता है मतलब 2023 में प्रूशियन ब्लू पूछा था, हो सकता है आपसे टर्नबुल्स ब्लू पूछ लें, तो ध्यान रखना ये कॉम्प्लेक्स ऐसा ही होता है, बस यहाँ थ्री और यहाँ टू आ जाता है तो वो कॉम्प्लेक्स हो जाता है टर्नबुल्स ब्लू। यहाँ पे एक चीज और नोटिस करने वाली है, यहाँ ये जो एफ ई है वो बाहर वाला एफ ई तो प्लस टू में प्रेजेंट है और अंदर वाला जो एफ ई है, कॉम्प्लेक्स वाला जो एफ ई है, कॉम्प्लेक्स का एफ ई जो है वो प्रेजेंट है प्लस थ्री में। तो आप ध्यान रखो, बाहर वाला एफ ई प्लस टू में और अंदर वाला एफ ई प्लस थ्री में तो टर्नबुल्स, अगर बाहर वाला एफ ई प्लस थ्री में अंदर वाला प्लस टू में तो ये प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स होता है। इसी तरीके से कॉम्प्लेक्स की ही बात चल रही है तो एक ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स भी होता है जिसमें F E H two O का होल्स फाइव एनओ प्रेजेंट होता है, बाहर इसके एस ओ फोर होता है। इसको हम बोलते हैं ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, brown ring complex. Brown ring complex की खास बात ये होती है कि इसमें एफ ई की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो प्लस वन होती है। ये वाला सवाल भी बहुत बार पूछा जा चुका है, मतलब ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स से सवाल पूछा जा चुका है। क्या होता है जनरली ये कॉम्प्लेक्स देख के बच्चे क्या सोचता है, एनओ न्यूट्रल है, एफ ई प्लस टू, लेकिन यहाँ गलत है, एफ ई प्लस वन में है और एनओ प्लस वन में है। इस तरीके से कॉम्प्लेक्स के ऊपर ओवरऑल प्लस टू चार्ज आता है। तो आपको ध्यान रखना है, एक तो प्रूशियन ब्लू कॉम्प्लेक्स याद रखना है, एक टर्नबुल्स ब्लू याद रखना है और एक आपको ये ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स याद रखना है। ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एफ ई जो है वो प्लस वन में होता है और जो एनओ है वो न्यूट्रल नहीं, यहाँ पे पॉजिटिव लिगेंड की तरह काम करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following is example of double salt. तो देखो ये है हमारे पास F E S O four, ये है, अ, N H four twice S O four, ये एक डबल सॉल्ट है, ठीक है। उसके बाद इससे इन दोनों को अगर मिलाओगे, इन दोनों को मिलाने से हमारे पास C U N H three का फोर टाइम्स एस ओ फोर, ये वाला कॉम्प्लेक्स बन जाता है। तो ये डबल सॉल्ट नहीं है, ये क्या है, एक COORDINATION कंपाउंड है। इसके बाद ये पोटास एलम, ये भी क्या है, एक डबल सॉल्ट है। और इन दोनों को भी अगर मिलाते हैं तो हम पढ़ते हैं शुरुआत में ही कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स के कि ये क्या बना लेते हैं, K four F E C A six, तो ये भी एक कॉम्प्लेक्स है। तो हम क्या बोलेंगे कि जो ए है वो एक डबल सॉल्ट है और उसके साथ साथ सी जो है वो एक डबल सॉल्ट है। तो ए और सी ऑप्शन जहाँ पे है, मतलब थर्ड वाला ऑप्शन इसका क्या हो गया है, करेक्ट, ठीक है। तो डायरेक्टली देखो कितनी आसान जिंदगी होती है, कभी-कभी पहले ही पेज से सवाल आ गया, डायरेक्ट कुछ नहीं करना, देख के सिर्फ टिक करना था। यहाँ पे देखो the spin only magnetic moment of M N H two O का होल सिक्स टू पॉजिटिव। इस कॉम्प्लेक्स को हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे M N H two O का whole six two positive complex, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसका बोर मैग्नेटॉन में मैग्नेटिक मोमेंट बताना है। Magnetic moment is equals to होता है under root एन इंटू में एन प्लस टू, ठीक है। अब देखो यहाँ एन क्या होता है, एन होता है number of unpaired electron, number of unpaired electrons. तो कैसे करते हैं, देखो यहाँ मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस टू, तो अगर manganese oxidation state plus two रखता है तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया three D five. Three D five configuration है। वाटर क्या है, एक वीक फील्ड लिगेंड है। अगर आप COORDINATION कंपाउंड के प्रीवियस ईयर देख रहे हो, इसका मतलब मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने थ्योरी पढ़ रखी है, तब आपको D five, weak field, strong field और डबल सॉल्ट, इन सबका मतलब समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो जब एक वीक फील्ड लिगेंड है, ये एक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, तो जो डी ऑर्बिटल है वो किस तरीके से स्प्लिट होंगे, वो T two G plus E G में स्प्लिट होंगे। वीक फील्ड लिगेंड है तो यहाँ पे इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो कुछ इस तरीके से होगा और एन की वैल्यू कितनी आएगी, फाइव। अगर एन की वैल्यू फाइव आती है तो आप यहाँ पे म्यू अगर निकालोगे तो देखो कितना आएगा, फाइव इंटू में फाइव प्लस टू, यानी कि सेवन, सेवन फाइव जा अंडर रूट थर्टी फाइव, ठीक है। अगर आप फाइव फाइव जा लेते हो तो ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स होता है, मतलब इसका जो अंडर रूट होगा वो फाइव और सिक्स के बीच में होगा, और फाइव और सिक्स में भी वो मोर क्लोजर होगा किसके, सिक्स के, समझ रहे हो ना, क्योंकि छह छह छत्तीस होते हैं, ये पैंतीस है, मतलब फाइव पॉइंट एट या नाइन, फाइव पॉइंट नाइन समथिंग हम बोल सकते हैं। तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट हमको नियरेस्ट इंटीजर में बताना है तो कितना आ जाएगा, सिक्स, ठीक है। एक है ना अच्छी टिप दे देती हूँ इस क्वेश्चन के साथ, अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक आता है तो मैग्नेटिक मोमेंट वन पॉइंट समथिंग होता है, अगर दो आता है तो टू पॉइंट एट के समथिंग होता है, थ्री आता है तो थ्री पॉइंट एट फोर ऐसा समथिंग होता है। तो आपको अगर, अ, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के हिसाब से एग्जैक्ट पूछा है तो एग्जैक्ट निकालना पड़ेगा, नहीं पूछा है तो फिर जैसे मैंने बोला वैसे आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर हम क्वेश्चन देखें, an ammoniacal metal salt solution give a brilliant red precipitate on the addition of dimethyl glyoxime, the metal ion is, इसका आंसर है निकल, ठीक है। देखो ये निकल सॉल्ट एनालिसिस में भी हम पढ़ते हैं, निकल मेटल के डिटेक्शन के लिए हम डीएमजी यूज करते हैं, और निकल डीएमजी का एक कॉम्प्लेक्स बनता है एन आई डी एम जी का ट्वाइस। ये जो कॉम्प्लेक्स है इसका जो कलर होता है, इसका कलर होता है रोजी रेड कलर। कौन सा कलर होता है? Rosy red colour. Rosy red colour होता है। और इसका कॉम्प्लेक्स कैसा होगा, देखो एन आई यहाँ पे होता है डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सिन, तो कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है। यहाँ देखो एक मिथाइल, यहाँ पे एक मिथाइल, यहाँ ओ नेगेटिव, यहाँ ओ एच, और ये इसके साथ मेटल के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, ये मेटल के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, ठीक है। ऐसे ही ये, ये होता है डाईमिथाइल ग्लायोक्सिम, ये होता है ग्लायोक्सिम, ये देखो डाईमिथाइल, तो ये डाईमिथाइल ग्लायोक्सिम। इसी तरीके से एक डीएमजी का ट्वाइस लिखा है, तो ये एक डीएमजी, एक डीएमजी इधर से भी लगता है, तो देखो कुछ ऐसा लगेगा ये। आप देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एस थ्री, यहाँ पे आ जाएगा सी एस थ्री। मेरा इस कॉम्प्लेक्स को बनाने का पर्पस ये है कि देखो इससे एक बार तो सवाल पूछ लिया कि कौन सी मेटल यूज होती है। अब ना आपसे पूछा जा सकता है कि देखो यहाँ ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, तो ये एक रोजी रेड कलर का कॉम्प्लेक्स है निकल डीएमजी का। इसमें ये पूछा जा सकता है कि बताओ फाइव मेंबर की रिंग कितनी है, तो देखो one two three four five, five member की हमारे पास कितनी रिंग है, दो रिंग है। ऐसे ही इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग और कीलेशन की वजह से देखो एक दो तीन चार पाँच छह, हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छह, सिक्स मेंबर की भी कितनी रिंग बन रही है, दो रिंग बन रही हैं। तो आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से कितनी रिंग बन रही है या पाँच मेंबर की कितनी रिंग है, तो वो इस कॉम्प्लेक्स को देख के आप ध्यान लगा रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the magnetic moment of transition metal complex has been calculated to 3.8 Bohr magneton, the metal ion is. फिर बोला अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थ्री है तो मैग्नेटिक मोमेंट 3.8 आता है, है ना, अभी बताया था। तो बस अब देख लो किसमें तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, टाइटेनियम है ना, अगर आप टाइटेनियम देखोगे तो टाइटेनियम, स्कैंडियम टाइटेनियम, इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है three D two four S two. अगर आप टाइटेनियम टू प्लस लिखोगे यानी कॉन्फ़िगरेशन आता है three D two. M N two plus का कॉन्फ़िगरेशन अभी देखा था हमने कितना होता है three D five. Vanadium two plus, तो वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है स्कैंडियम टाइटेनियम वेनेडियम यानी D three four S two. अगर इसका आप टू पॉजिटिव बनाओगे मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से गया एक यहाँ से गया, तो यहाँ आ जाएगा थ्री डी टू, मतलब इसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। देखो कैसे, इसमें दो unpaired electron, M N two five में हमारे पास पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच, इसमें हमारे पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, एक और दो। क्रोमियम टू प्लस की बात करें, क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है four S three D five four S one. अगर आप क्रोमियम टू प्लस की बात करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा three D three, vanadium two plus मतलब ये दोनों निकल गए तो थ्री डी थ्री, यहाँ तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ गए, आंसर हमको मिल चुका है, वेनेडियम इसका आंसर होगा। स्टिल इसको चेक कर लेता है, क्रोमियम टू प्लस यानी कि three D four, three D four यानी कि चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो मैग्नेटिक मोमेंट जो आएगा वो फोर पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। और मैग्नेटिक मोमेंट कितना दिया है? 3.8, मतलब थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, यानी vanadium will be the answer for this question. Okay, देखो the primary and secondary valencies of the cobalt respectively in this complex. हमने वर्नर थ्योरी पढ़ी है, ये क्वेश्चन वर्नर थ्योरी से है। देख रहे हो आप, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स मतलब उसका हर कुछ इंपॉर्टेंट है, इंट्रोडक्शन, उसका मतलब लीगेंड्स का क्लासिफिकेशन, उसकी सारी थ्योरीज, हर एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कोऑर्डिनेशन की, कहीं से भी सवाल आ सकता है, ठीक है। तो देखो इस कॉम्प्लेक्स में अगर हम बात करें सी ओ एन एस थ्री का five C L C L two, तो हमने वर्नर थ्योरी पढ़ रखी है। हमने वर्नर थ्योरी के हिसाब से हम बोलते हैं कि भैया जो आयनाइजेबल वैलेंसी होती है, आयनाइजेबल वैलेंसी कौन सी होती है? प्राइमरी वैलेंसी होती है, और जो नॉन आयनाइजेबल होती है वो कौन सी होती है? सेकेंडरी वैलेंसीज। तो ये कौन सी हो गई? सेकेंडरी वैलेंसीज। तो सेकेंडरी में देखो पांच और एक छह हो गई। इसका अगर हम कॉम्प्लेक्स बनाएंगे तो देखो इधर ऐसे बनाए, cobalt N S three, N S three, यहाँ पे भी एन एस थ्री, यहाँ पे भी एन एस थ्री। उन्होंने बोला था वर्नर थ्योरी में कि जो सेकेंडरी वैलेंसी होती है उसको हम सॉलिड लाइन से दिखाते हैं और जो प्राइमरी वैलेंसीज होते हैं उसको हम डॉटेड लाइन से दिखाते हैं। तो इस तरीके से हम सी एल, सी एल को डॉटेड लाइन से दिखा देंगे और ये जो है वो मतलब ये सी एल, ये वाला सी एल आयन की, इसकी आयनाइजेशन को भी सेटिस्फाई करता है और कोऑर्डिनेशन नंबर को भी सेटिस्फाई करता है, मतलब उसके चार्ज और कोऑर्डिनेशन नंबर दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे देखो आप सॉलिड से कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छह, तो सॉलिड सेकेंडरी वैलेंसीज कितनी हो गई सिक्स, और ये डॉटेड से कितनी है दो, तो प्राइमरी वैलेंसीज कितनी हो गई दो। तो हम प्राइमरी उन्हें रेस्पेक्टिवली पूछा है, प्राइमरी, प्राइमरी टू चाहिए, सेकेंडरी छह चाहिए। कौन सा ऑप्शन हो गया? Second option will be the answer. Okay, next देखो, the d electronic configuration of cobalt Cl4 2 negative in a tetrahedral crystal field is this this. तो आपको इस कॉन्फ़िगरेशन में ई में जितने इलेक्ट्रॉन है वो तथा इस कॉम्प्लेक्स में जितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो उनका सम बताना है। कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले C O C L four two negative, ठीक है। यहाँ अगर हम कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स मान लें, एक Cl का होता है minus four is equals to आता है माइनस टू, यानी कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट आती है प्लस टू, समझे? कोबाल्ट की oxidation state plus two, cobalt का कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two. अगर आप कोबाल्ट टू प्लस लिखोगे तो वो हो जाएगा three D seven, right, three D seven होगा। अब अगर हम इसका टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग करते हैं तो देखो टेट्राहेड्रल में स्प्लिटिंग किस तरीके से होती है, नीचे आ जाता है ई, ऊपर चला जाता है टी टू।
ठीक है, देखो मैंने जब कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स पढ़ाया था तब भी बोला था कि भाई जब हम टेट्राहेड्रल में स्प्लिटिंग करते हैं तो यहाँ पे जी नहीं लगाते हैं। जी क्यों नहीं लगाते हैं? क्योंकि ये जिरिड नहीं होता है। जी स्टैंड फॉर जिरिड, जिरिड मतलब जिसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है। टेट्राहेड्रल वाले कॉम्प्लेक्स में सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं होती है। ठीक है, तो देखो अब इसका इलेक्ट्रॉन भरे अपन, सात इलेक्ट्रॉन है और यहाँ सारे लिगेंड्स को हम क्या करते हैं, वीक फील्ड लिगेंड ही कंसीडर करते हैं। तो दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। ठीक है, तो हम, हमको सम बताना है कि इसका कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लिखेंगे तो E four T two three ये कॉन्फ़िगरेशन आएगा, है ना। और number of unpaired electron, number of unpaired electron कितने आ जाएँगे देखो, एक, दो, तीन। तो इन दोनों का सम बताना है, यहाँ पे जो है उसका और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का, तो फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन। तो seven will be the answer for this question. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following can not be explained by the crystal field theory. तो crystal field theory से मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, हाँ हम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर वीक फील्ड हुआ तो पेयरिंग हो जाएगी, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चेंज हो जाएँगे, तो पहली चीज तो हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, हाँ लिगेंड के इंटरेक्शन के बेस पे ही हम बताते हैं कि लिगेंड स्ट्रॉन्ग फील्ड है या वीक फील्ड है, तो ये हम crystal field theory से ही निकालते हैं। दूसरा आता है कलर ऑफ मेटल, हाँ अगर आप इस तरीके से उनको स्प्लिटिंग कर लोगे, हम फिर डीडी ट्रांजिशन से बताते हैं कि कलर होगा या नहीं होगा, तो ये भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। स्टेबिलिटी कॉम्प्लेक्स की, stability of complex, stability of complex को हम crystal field theory से एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उसके लिए हमको क्या उसका स्टेबिलिटी कांस्टेंट और बहुत सारी चीजें पता होनी चाहिए। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट में क्या है, the hybridization and magnetic behaviour of cobalt ion in this complex. अब देखो अगर आप इस कॉम्प्लेक्स में देखोगे तो सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स टू पॉजिटिव है, थ्री पॉजिटिव, वाटर अमोनिया एक न्यूट्रल लिगेंड है, तो इसका मतलब कोबाल्ट प्लस थ्री में प्रेजेंट है, कोबाल्ट प्लस थ्री यानी डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, कोबाल्ट का कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two, तीन इलेक्ट्रॉन निकल गए तो डी सिक्स बचा। अब देखो ये अमोनिया क्या है, एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो आप क्या करोगे, इसकी ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग करेंगे, तो एक दो तीन चार पांच छह, समझे? तो यहाँ से तो हम क्या निकाल लेंगे कि ये डायामैग्नेटिक है, दिख रहा है ना डायामैग्नेटिक, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, पेयर, तो डायामैग्नेटिक आ गया। अब इसके बाद अगर हाइब्रिडाइजेशन निकालना है तो देखो हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए वीबीटी का यूज करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह। अब अमोनिया एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो वो क्या करेगा, इसको पेयर करवा देगा और इसको भी पेयर करवा देगा। जब ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ विन्यास कैसा बन जाएगा, यानी इसका कॉन्फ़िगरेशन एक दो तीन चार पाँच छह, और यहाँ पे मेटल का एस ऑर्बिटल भी खाली है और इधर पी ऑर्बिटल भी खाली है। तो हाइब्रिड आप कौन सा ऑर्बिटल यूज होगा, डी का इनर ऑर्बिटल यूज होगा और हाइब्रिडाइजेशन होगा D two S P three, समझे? तो हमारा आंसर क्या होगा, D two S P three. तो इसकी ज्योमेट्री आ गई, हाइब्रिडाइजेशन आ गया सॉरी, और मैग्नेटिक में ये डायामैग्नेटिक आया, तो हमारा थर्ड आंसर इसका सही होगा, समझे? नेक्स्ट है how many of the following metals ion have similar value of spin only magnetic moment in gaseous state. आपको बताना है कि इनमें से कितनों के पास same number of unpaired electron होंगे, क्योंकि जिनके पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बराबर होंगे उनका स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट भी क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। स्पिन ओनली से डरना नहीं है, आपके सिलेबस में केवल स्पिन ओनली है तो जो आपको सिखाया है वही मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करना है। बड़ी जो आगे अगर हायर स्टडीज करोगे तो वहाँ पता चलता है कि ऑर्बिटल का मोमेंटम भी कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है, आपके सिलेबस में केवल स्पिन ओनली है, ठीक है। तो यहाँ देखो vanadium three plus, vanadium three plus मतलब कि वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन अगर हम देखें, वेनेडियम होता है स्कैंडियम टाइटेनियम वेनेडियम, यानी D three four S two. अगर आप वेनेडियम थ्री प्लस लोगे तो यहाँ से दो जाएगा, यहाँ से एक, तो ये हो जाएगा थ्री डी टू, एन की वैल्यू आ गई two. Chromium three plus, chromium का कॉन्फ़िगरेशन होता है three D five four S one. अगर क्रोमियम थ्री प्लस बनाओगे, एक इधर से जाएगा, दो इधर से जाएँगे, ये आ जाएगा थ्री डी थ्री, एन की वैल्यू आ गई three. F E two plus, F E two plus अगर देखोगे तो एफ ई टू प्लस मतलब एफ ई टू प्लस यानी डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन, और डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन हम किस तरीके से बनाएँगे देखो, एक दो तीन चार पाँच छह, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए कितने, चार, ठीक है। N I three plus, N I three plus, ठीक है, एन आई का कॉन्फ़िगरेशन होता है three D eight four S two.
अगर तीन निकाल दोगे तो क्या हो जाएगा? थ्री डी सेवन और थ्री डी सेवन को अगर आप लिखोगे तो क्या आएगा देखो? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी एन की वैल्यू कितनी आई? थ्री। तो देखो एन की वैल्यू थ्री किस किसमें आई? क्रोमियम थ्री प्लस और एन आई थ्री प्लस में एन की वैल्यू सेम है मतलब इनका स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट भी कितना होगा? सेम। तो आंसर हो जाएगा ऐसी दो स्पीसीज है जिनका मैग्नेटिक मोमेंट सेम है। उसके बाद अगर हम बात करें the number of paramagnetic species in the following complexes paramagnetic species बतानी है, वैसी स्पीसीज जिनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, ठीक है? N I C N four two negative पहले कॉम्प्लेक्स में N I two plus present है। एन आई टू प्लस का कॉन्फ़िगरेशन है मतलब डी एट प्रेजेंट है। डी एट है वो भी एक strong field ligand C N के साथ। जब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड सीएन के साथ प्रेजेंट है तो देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और इन दोनों की पेयरिंग हो जाएगी। पेयरिंग अगर हो गई तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा और यहाँ डी एस पी टू। तो देखो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कितने हो गए? ज़ीरो। तो इनका जो मैग्नेटिक मोमेंट है नंबर ऑफ़ पैरामैग्नेटिक, तो ये तो क्या हो गई? गलत हो गई, ये तो डायामैग्नेटिक हो गई। अगर NiCO4 की बात करें, NiCO4 में निकल की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो ज़ीरो, मतलब कौन सा कॉन्फ़िगरेशन है? Three D eight four S two. यहाँ देखो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स इंपॉर्टेंट होता है, इसमें क्या होता है, जैसे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ प्रेजेंट है, तो जब सीओ आता है ना तो सीओ इन सबको पेयर करवा देता है, अंदर भर देता है सबको। तो देखो क्या होगा, इसमें इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा, मतलब सारे दस के दस इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाएँगे? अंदर। तो ये भी कैसी स्पीसीज है? ये भी है हमारे पास डायामैग्नेटिक। इसमें देखोगे Ni2 plus के साथ वीक फील्ड लिगेंड है, वीक फील्ड लिगेंड है मतलब ये वाली पेयरिंग नहीं होगी, पेयरिंग नहीं होगी तो ये D8 कॉन्फ़िगरेशन में होगा, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, इसी फॉर्म में रहेगा। यहाँ एन की वैल्यू टू है, तो ये कैसी हो गई? ये हो गई हमारे पास पैरामैग्नेटिक। अब इसके बाद अगर हम बात करें F E C N six four negative, तो देखो इसमें अगर आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे ये माइनस सिक्स माइनस फोर यानी एफ ई किसमें है? प्लस टू। एफ ई अगर प्लस टू में है, ये कॉम्प्लेक्स वन है, ये टू है, ये कॉम्प्लेक्स थ्री है, कॉम्प्लेक्स फोर में एफ ई प्लस टू यानी D six with a strong field ligand, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? जीरो, क्योंकि सबकी क्या हो जाएगी? सबकी हो जाएगी पेयरिंग, छह के छह इलेक्ट्रॉन पेयर अप हो जाएँगे। पेयर अप हो गए तो ये भी कैसी आ गई?
Diamagnetic. C U two plus है, सी यू टू प्लस है, डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तो ये कैसी हो गई, ये हो गई पैरामैग्नेटिक, ठीक है। तो हमारे पास अभी तक दो स्पीसीज आई है पैरामैग्नेटिक। अब देखो F E three plus, F E three plus मतलब एन की value five, number of unpaired electron कितने हो गए, फाइव। अब अगर सी एन भी है, कॉम्प्लेक्स ये वाला बताता है, देखो इसमें एफ ई थ्री प्लस में है, एफ ई थ्री प्लस मतलब डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है, तो देखो अगर ये सी एन आके पेयरिंग भी करवाएगा तो एक दो तीन चार पाँच, हम एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो रह ही जाएगा, तो ये भी कैसी हो जाएगी, ये भी हो जाएगी हमारे पास पैरामैग्नेटिक। अब ये एफ ई यहाँ टू प्लस होना चाहिए, एफ ई टू प्लस है, वाटर है, तो ये भी कैसी होगी हमारे पास, पैरामैग्नेटिक। तो देखो हमारे पास एक दो तीन चार स्पीसीज हैं जो पैरामैग्नेटिक होंगी, ठीक है।